जांजीर जापाज जिला के पिथमपूर मेला में इस साल लोगों की अच्छी खासी भीड़ देखने कुमी रही है वैसे तो 36 गड़ में गर्मी का मौसम सुरू हो चुका है और तेज गर्मी पड़ रहे हैं और प्रदेश में सबसे ज़्यादा गर्मी जांगीर जीला में ही पड़ती है इसे बावजुद भी लोगों की अच्छी खासी भीड़ यहां देखने कुमी रही है पिथमपूर चापा से माज आज क्रुमीटर की दूरी में हस्देव नदी के तर्पर है यहां सिवजी का प्राचीन मंदीर है इसे कलेश्वर नात मंदीर की नाम से जाना जाता है जिसकी निर्मार सन के समन्द में कोई निश्यत जानकारी उपलब्द नहीं है लेकिन इस मंदीर का नाव निर्मार 1698 में हुआ था कुर्णा काल की वज़े से पिछले दो सालों से मेला का योजन बंद कर दी गई थी लेकिन इस साल फिर से मेला लगया गया है तो लोगों की काफी भीड देखने कुमी रही है मेला परसन में सभी प्रकार की दुकाने सजी है वहीं अगास जुला, थेटर, मौत मुआ का खेल जैसे मरंजन के साधन उपलब्द है पितामपुर मेला का प्रमुक आकरशन नदी किनारे नागा साधूं का दल है कलिश्वर नारत मंदीर को लेकर बहुत सारे प्राचीन कहानिया है ऐसा कहा जाता है कि इनी संतान दपतियों को यहाँ पुझा पाथ करने से संतान की प्राक्ति होती है और सभी प्रकार की बिमारियों से निजात मिल जाती है खैर कहानिया जो भी रहे इतनी गर्मी के बावजूद मेला में लोगों की इतनी भीड एक अच्छी बात बने जिला प्रमुक वा ब्लाग प्रमुक रिपोर्टर और पाए मौका प्रदेश की सब चबड़ी न्यूज चैनल 36 गड़ एक्सप्रेस न्यूज के साथ जूने का